जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YOUTUBE channel पर। दोस्तों, अगर कमाई कोई और करता है और टैक्स आपको देना पड़ेगा तो कैसा लगेगा? बिल्कुल बेकार लगेगा। लेकिन IncomeTaxDepartment ने clubbing of income के सेक्शन बना रखे हैं। सेक्शन 60 से लेकर के 64 Income Tax Act 1961 के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आप तो बहुत बार ओवर स्मार्टनेस के चक्कर में क्या करते हैं, कोई भी इनकम को डाइवर्ट कर देते हैं, लेकिन आप स्मार्ट हैं, आप सियाने हैं तो IncomeTaxDepartment वहाँ पे डेढ़ सियाना होता है। इसका मतलब यह है, आप कितनी भी कोशिश कर लें अपनी इनकम को कम करने की या टैक्स को बचाने की, लेकिन अगर आपके ऊपर clubbing of income के प्रोविज़न लागू हो जाते हैं तो IncomeTaxDepartment आपको छोड़ने वाला नहीं है। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे clubbing of income क्या होती है, कौन-कौन से इसके प्रोविज़न होते हैं और clubbing of income कब नहीं लगती है, कैसे आप इसे बच सकते हैं, इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, दुनिया तो बहुत कुछ कर रही है, आप भी क्लबिंग से बच सकते हैं, लेकिन जब कोई भी मामला IncomeTaxDepartment के सामने आता है तो जितने भी सालों में आपने ऐसे करते किए थे, ऐसे कार्य किए थे, वो सारी की सारी क्लबिंग होकर के रीअसेस आपका रीअसेसमेंट जो IncomeTaxDepartment है कर सकता है। तो देर ना करते हुए दोस्तों clubbing of income के प्रोविजंस को समझने की कोशिश करते हैं। Clubbing of income under section 64। दोस्तों, Income Tax Act जो है हमारा 1961, उसका जो सेक्शन 64 clubbing of income के बारे में बात करता है, फाइनेंशियल ईयर 23-24, असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए हम क्लबिंग क्या होती है, कब कब क्लबिंग लगती है, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों, what is clubbing. Normally क्या होता है, income is taxable by the person in the hand who earn the income. इसका क्या मतलब हुआ दोस्तों, IncomeTax उस व्यक्ति को देना पड़ता है जिसने कमाई करी है, लेकिन यहाँ पे some time income earn by someone and taxable in some others hand. दोस्तों, मिस्टर ए ने तो कोई कमाई करी है और उसका टैक्स है वो मिस्टर बी को देना पड़ेगा। ये clubbing of income होती है। तो ये कब कब ये आपके अप्लाई हो सकती है, IncomeTax क्या बोलता है इसके ऊपर, वो डिटेल में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। इसका एग्जाम्पल मैं देना चाहूँगा दोस्तों, इनकम अर्न बाय सन। एक व्यक्ति है दोस्तों, उसका कोई लड़का है, let's suppose वो 15 साल का है और उसने कोई ऐसी कमाई करी तो उसका टैक्स उस सन को नहीं देना है दोस्तों, उस सन की बजाय उसके फादर को या मदर को, जो भी उसके पेरेंट होंगे, उसको टैक्स देना है। ये clubbing of income होती है। तो इस clubbing of income दोस्तों, सबसे पहले सेक्शन 60 की बात करते हैं हम कि सेक्शन 60 क्या बोलता है। ये बोलता है transfer of income without transfer of asset. दोस्तों, कई बार क्या होता है, लोग बहुत सारी प्रॉपर्टी वगैरह बना लेते हैं। एक व्यक्ति ने मान लो एक घर बना लिया, उसके अलावा एक और घर बना लिया, तो क्या होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा, उस प्रॉपर्टी को रेंट पे दे देगा। अब क्या होगा दोस्तों, रेंट पर देगा तो उसे अपनी जो रेंटल इनकम है वो अपने अकाउंट में लेनी पड़ेगी। अकाउंट में लेनी पड़ेगी तो उसको वहाँ पे टैक्स भी देना पड़ेगा। टैक्स आपको पता है कितना लग जाता है IncomeTax, जो इंडिया के अंदर काफ़ी सारा टैक्स आपको देना पड़ता है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो जो किराया आता है दोस्तों उसका चेक है वो अपने बेटे के नाम ले लेते हैं दोस्तों, उसका बेटा सन हो गया या उसकी वाइफ हो गई दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं। तो इसके अंदर क्या होगा, ये इनकम जो है दोस्तों इन सन की या इस वाइफ की नहीं मानी जाएगी, ये इस व्यक्ति की मानी जाएगी, मिस्टर ए की, जिस व्यक्ति का ये प्रॉपर अकाउंट है, जो ओनरशिप प्रूफ यहाँ पे शो कर रहा है, उसको इसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। तो ये है सेक्शन 64 कि आपने ट्रांसफ़र ऑफ इनकम कर दी, मतलब उसका जो रेंट इनकम वगैरह थी वो ट्रांसफ़र कर दी, लेकिन जो एसेस्ट है, एसेस्ट का मतलब दोस्तों जो भी बिल्डिंग है, लैंड है, प्लांट है, वो आपने ट्रांसफ़र नहीं करी है, तो आपकी यहाँ पे क्लबिंग हो जाएगी। To avoid if you fake to you take rent of property in child name या वाइफ्स नेम, तो ये आपकी इनकम में ऐड हो जाएगी। इस तरह से है सेक्शन 61 बोलता है। 60 के अंदर तो आपने ट्रांसफ़र कर दिया था, यहाँ पे इनकम ट्रांसफ़र कर दी थी, यहाँ पे रिवोकेबल ट्रांसफ़र ऑफ एसेस्ट, ऐसी कोई एसेट थी दोस्तों वो आपने ट्रांसफ़र तो कर दी है लेकिन वो रिवोकेबल है, उसमें ये लिख दिया कि मैं कभी भी इसे वापस ले सकता हूँ। एसेट ट्रांसफ़र हो गई है बट उसके अंदर एक कंडीशन लग गई है कि आप इसके वापस ले सकते हैं किसी भी टाइम प्रॉपर्टी के, तो इसकी जो भी इनकम होगी दोस्तों जिसको आपने ट्रांसफ़र करी है उसकी इनकम में नहीं जुड़ेगी, जिस व्यक्ति ने ये ट्रांसफ़र करी है उसी की इनकम में जुड़ेगी, क्योंकि ये प्रॉपर ट्रांसफ़र नहीं कहलाता है। अब सेक्शन 62 के बारे में बात कर लेंगे हम। Transfer irrevocable for a specified period, कोई प्रॉपर्टी दी है, उन्होंने बोला कि इस पीरियड के लिए, इस पीरियड के लिए हमारी ये प्रॉपर्टी इरिवोकेबल नहीं रहेगी, बाकी रिवोकेबल रहेगी। तो इस तरह का कोई भी ट्रांसफ़र अगर आप करते हैं तब भी आपके क्लबिंग के प्रोविजन वहाँ पे लग जाएंगे। सेक्शन 63 दोस्तों बोलता है ट्रांसफ़र एंड रिवोकेबल ट्रांसफ़र, ऐसा कोई ट्रांसफ़र है जो रिवोकेबल है, इसकी डेफिनेशन पूरी दे रखी है इन्होंने Income Tax Act के अंदर, तो वहाँ पर भी आपके क्लबिंग, क्लबिंग के प्रोविजन लग जाएंगे। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है दोस्तों वो सेक्शन 64 है, income of individual to include income of spouse minor child. तो यहाँ पे दोस्तों स्पाउस और माइनर चाइल्ड के नाम में कोई भी प्रॉपर्टी आप ट्रांसफ़र करते हैं, कोई भी इनकम होती है वो उस इंडिविजुअल की इनकम में जुड़ जाएगी। सबसे पहला जो एग्जांपल मैं सेक्शन 64 का देना चाहूँगा, अगर एक व्यक्ति है वो सैलरी, कमीशन, फीस, रेमुनरेशन कमा रहा है और ये किसी स्पाउस को दिया जा रहा है। स्पाउस दोस्तों आपको पता होगा, अगर आप एक हस्बैंड हैं तो आपकी वाइफ आपके लिए स्पाउस है, अगर आप एक वाइफ हैं तो आपके हस्बैंड है वो आपके लिए स्पाउस हो जाएंगे। तो एक स्पाउस ने कोई एक इनकम कमाई दोस्तों, सैलरी की, कमीशन की, फीस की, रेमुनरेशन की, और ये कहाँ से मिली है, जहाँ पे एक कंसर्न, एक कंपनी भी हो सकती है, फर्म भी हो सकती है, वहाँ पे कोई इंडिविजुअल है जे सब्सटेंशियल इंटरेस्ट। दोस्तों किसी वाइफ को ये चीज़ मिली यहाँ से, कोई भी सैलरी, कमीशन, इंटरेस्ट, फीस वगैरह, और उस फर्म के अंदर क्या है, उसके जो हस्बैंड है वो वहाँ पे उनका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है वहाँ पे, मतलब काफ़ी सारा इंटरेस्ट उनका उस पर, उस फर्म के अंदर है। सब्सटेंशियल इंटरेस्ट क्या होता है दोस्तों, ऐसी कोई भी संस्था जहाँ अगर वो कंपनी है तो 20% उनके वोटिंग राइट वहाँ पे होंगे। मतलब आपको पता होगा 100 जने वहाँ पे होते हैं, शेयर देते हैं, अपना जो वोट वगैरह देते हैं, तो 100% में से अगर 20% वोटिंग का राइट उस व्यक्ति का है और वो अपनी वाइफ को वहाँ पे लगा देता है तो उससे जो भी इनकम होगी वो उसके हस्बैंड की इनकम में जुड़ जाएगी।
अगर आप कंपनी नहीं है तो 20% नेट प्रॉफिट आपको वहाँ पे मिलता है, तब आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट माना जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर वो स्पाउस है, उसके पास में कोई टेक्निकल प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, अब बात करते हैं अगर एक हस्बैंड है, उसने अपनी वाइफ को उस कंपनी या फर्म में लगा रखा है और एज ए उन्हें वहाँ पे दोस्तों फॉर एग्जांपल सीए की डिग्री कर रखी है, तो उन्होंने उनके पास में एक प्रॉपर क्वालिफिकेशन प्रोफेशनल अगर वो हैं तो वहाँ पे उसको कोई भी फीस मिलती है, ये ये चीज़ें मैंने आपको बताई थी, अगर वो सैलरी पे मिलती है, कमीशन मिलता है, फीस मिलता है, तब ये सेक्शन 64 लागू नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि उस व्यक्ति के पास में अपनी खुद की प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन या टेक्निकल क्वालिफिकेशन थी, क्लबिंग नहीं होगी। अब दोस्तों सेक्शन 64 का दूसरा केस है income from assets transfer directly indirectly to spouse without inadequate consideration. दोस्तों एक प्रॉपर्टी है, उसमें मिस्टर ए उसके मालिक हैं, मिस्टर ए क्या करते हैं, वो मिस्टर बी को गिफ्ट दे देते हैं या किसी भी तरह से उसको उसके नाम करा देते हैं। अगर एक लाख रुपए की है तो पचास हज़ार रुपये की ट्रांसफ़र कर देते हैं या जीरो रुपये में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये क्या कहलाती है, इनएडिक्वेट या विदाउट एडुकेट, मतलब जो प्रतिफल उसका था उसके बिना उन्होंने उसको ट्रांसफ़र कर दी है। तब क्या होगा दोस्तों, जो भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हुई है वो अगर आप वाइफ के, वाइफ के नाम ट्रांसफ़र करते हैं और कोई भी अमाउंट उनसे रिसीव नहीं करते हैं और उसकी जो भी इनकम होगी दोस्तों वो वाइफ की इनकम नहीं मानी जाएगी, वो हस्बैंड की इनकम में ही जुड़ जाएगा। अब इसके बाद में फिर से अब आपको बात बताते हैं कि अगर आपने कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करी है वो क्लबिंग नहीं होगी। कब नहीं होगी दोस्तों? अगर एक एग्रीमेंट टू लिव अपार्ट है, उन्होंने एग्रीमेंट कर लिया है कि अब हम अलग अलग रहने वाले हैं, हमारे बीच में कोई भी ऐसा रिलेशन नहीं है, तब ये जो है आपकी यहाँ पे क्लबिंग लागू नहीं होगी, वो इनकम उसी की इनकम में जुड़ेगी। बिफोर मैरिज, मैरिज से पहले दोस्तों कई लोग ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी की अगर कर देते हैं, सपोज करो अगर आपकी सगाई हो चुकी है और शादी नहीं हुई है और ऐसा कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करते हैं जहाँ पे एडुकेट कंसिडरेशन नहीं है, तब भी क्लबिंग लागू नहीं होगी। Income earn when relation does not exist, अगर मान लो वहाँ पे डिवोर्स का कोई केस आता है कि वहाँ पे अगर आपका कोई आपका कोई रिलेशन ही नहीं है और आप प्रॉपर्टी उनको ट्रांसफ़र कर देते हैं, तब वहाँ पे क्लबिंग लागू नहीं होगी। Income from the asset transfer to son's wife, दोस्तों सन्स की वाइफ मतलब आपके अगर कोई पुत्र वधु है उसके नाम कोई आप प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर देते हैं, if transfer should be without adequate consideration, वहाँ पे फिर से बात कर रहा हूँ दोस्तों, जितने रुपए की भी उनकी डीएलसी वगैरह है या जो भी प्रॉपर्टी का रेट है उस रेट के हिसाब से ही आपको ये ट्रांसफ़र करना है, उससे कम में कर देते हैं तो क्लबिंग ऑफ प्रोविजन के रूल लागू हो जाएंगे। Transfer of asset by an individual to a person और एओपी, किसी व्यक्ति, एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को कोई एसेट ट्रांसफ़र करता है या किसी एओपी को, एसोसिएशन ऑफ पर्सन को करता है और उसका बेनिफिट किसको मिलेगा, स्पाउस को, हस्बैंड है तो वाइफ, वाइफ है तो हस्बैंड या सन्स वाइफ को। दोस्तों पुत्र वधू के बेनिफिट के लिए अगर कोई भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर देते हैं और वो विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन होती है, मतलब जितने रुपए की थी उतने से कम में आपने अगर उसको ट्रांसफ़र कर दी है, तो क्लबिंग यहाँ पे लागू हो जाएगी और उसी इनकम के ऊपर जो टैक्स देना पड़ेगा वो उस इंडिविजुअल को देना पड़ेगा जिसने ये प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की थी। अब दोस्तों इनकम ऑफ माइनर चाइल्ड, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। आपको पता होगा Income Tax के अंदर 18 साल से जो कम का लड़का है, बच्चा है, वो माइनर कहलाता है। तो माइनर की जो भी इनकम होगी दोस्तों वो उसके पेरेंट को उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। अगर उनकी मैरिज हो चु-, हो रखी है और साथ में रहते हैं हस्बैंड वाइफ, तो उन दोनों में से जिसकी भी इनकम ज़्यादा होगी उसकी इनकम में उसकी जुड़ जाएगी। अगर मैरिज वहाँ पे सब सबसिस्ट नहीं करती है तो उसके हाथ में जुड़ जाएगी जो उस बच्चे को मेंटेन करता है। तो क्लबिंग होगी माइनर के केस में, इन दोनों में से एक के ऊपर इनकम जुड़ जाएगी, या तो जिसकी इनकम ज़्यादा है या जो व्यक्ति दोस्तों उसको मेंटेन कर रहा है। तो इस तरह से दोस्तों ये देखिए इनकम जो है वो इंक्लूड हो गई ना एक बार किसी भी उसके, या तो उसकी मदर की इनकम में इंक्लूड हो जाएगी या उसके फादर की इनकम में इंक्लूड हो जाएगी। जो एक बार इंक्लूड हो गई तो वो कंटिन्यू उसी की इनकम में इंक्लूड होगी, अगले साल चाहे उसकी इनकम कम भी हो जाए। अगर आपको कहना है कि पहले तो फादर की इनकम में ऐड हुआ था, अब हम चाहते हैं कि ये मदर की इनकम में ऐड हो उस बच्चे की इनकम, तो आपको एओ को सेटिस्फाई करना पड़ेगा। असेसिंग ऑफिसर जो होते हैं अपने आईटीओ वगैरह आप बोल सकते हैं, इनकम टैक्स ऑफिसर, अगर आप उनको सेटिस्फाई करेंगे तब जाकर के दोस्तों आपका जो ये इनकम चेंज होगी। अदरवाइज एक पेरेंट के अंदर जुड़ गई तो उसी के अंदर ही जुड़ती रहेगी। लेकिन दोस्तों क्लबिंग एप्लीकेबल नहीं होगी माइनर के केस में। अगर वो माइनर की कोई इनकम आ रही है और उसको डिसेबिलिटी है अंडर सेक्शन 80U, 80U के अंदर दोस्तों आपको पता होगा Income Tax के अंदर छूट मिलती है। अगर ऐसी कोई डिसेबिलिटी है तो उस माइनर की इनकम के ऊपर माइनर को ही टैक्स देना है, उसके पेरेंट की इनकम में नहीं जुड़ेगी। अगर वो मैनुअल वर्क करता है, कोई ऐसा कोई काम दोस्तों जो उसकी खुद की मेहनत का है उस बच्चे के द्वारा किया जाता है, कोई स्किल ऐसी है, कोई टैलेंट है, कोई स्पेशलाइज्ड नॉलेज है, उसको एक्सपीरियंस है, इनसे कोई भी इनकम होगी दोस्तों तो वहाँ पे क्लबिंग नहीं होगी, वहाँ पे उस माइनर को ही अपना Income Tax खुद से देना पड़ेगा। तो इस तरह से clubbing of income के आपको प्रोविजन समझाने की कोशिश की है दोस्तों। एच यू एफ आपको पता होगा हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली होती है, बहुत सारे लोग अपनी प्रॉपर्टी को एच यू एफ के नाम कन्वर्ट कर देते हैं और एच यू एफ में उसकी इनकम आने लग जाती है, लेकिन वो एच यू एफ की इनकम नहीं मानी जाएगी दोस्तों, यहाँ पर भी क्लबिंग लागू हो जाएगी, वो उस इंडिविजुअल की ही प्रॉपर्टी मानी जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आप कोई भी ऐसा प्रोविज़न, कोई भी ऐसा रूल, कोई भी ऐसा दोस्तों अगर ट्रांजैक्शन करते हैं, किसी प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करते हैं, किसी इनकम को ट्रांसफ़र करते हैं, तो सेक्शन 60, 61, 62, 63, 64 इनके सभी प्रोविज़न को पहले पढ़ लें, ट्रांजैक्शन करने से पहले ध्यान दें ताकि क्लबिंग ऑफ प्रोविज़न के एप्लीकेबल ना हो। दोस्तों आपने आईटीआर भर दी और आपने इनकम अपनी सपोज करो कि अपने बच्चों के नाम ट्रांसफ़र कर दी थी, कोई माइनर बच्चा है और आपने अपनी इनकम में नहीं दिखाया, तो आप, आप तो सोच रहे हैं कि आप बच गए हैं, लेकिन ये जब भी मामला खुलेगा इन फ्यूचर के अंदर तो IncomeTaxDepartment, आईटीओ कभी भी आपके पुराने केस खोल सकता है और उसके अंदर आपका एडिशन कर सकता है। तो clubbing of income से बचिए दोस्तों, प्रॉपर प्रूफ वगैरह रखिए। जो भी आप ट्रांसफ़र करते हैं तो उनकी मेक श्योर खुद की कैपिटल होनी चाहिए जिसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं, और विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन के मत कीजिए दोस्तों, ताकि आपको Income Tax के अंदर किसी भी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। आशा करते हैं क्लबिंग के बारे में बहुत कुछ आप सीख रहे होंगे। इस वीडियो को लाइक जरूर करें अगर अच्छी लगी हो तो। अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।
आपका कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं और इसको उन सभी लोगों में शेयर करें जो क्लबिंग के लेकर टेंशन में रहते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।